इस वक्त मेरे साथ मौजूद हैं एक उम्दा कलाकार जो पिछले चार दशक से तमाम तरह की फिल्में करते आ रहे हैं, लोगों का मनोरंजन करते आ रहे हैं, अपनी फिल्मों से संदेश देने की कोशिश करते आ रहे हैं। अब उनकी एक नई फिल्म आ रही है mission raniganj, जिसमें वो एक इंजीनियर बने हुए हैं। कोल कोल कोलफील्ड कोल माइन पर बनी है ये फिल्म और उसमें एक इंजीनियर, जुगाड़ू इंजीनियर बने हुए हैं।
कोल माइन।
ये जुगाड़ू इंजीनियर क्या है?
नहीं, जुगाड़ू तो इसलिए बोल देगा, जुगाड़ू साउंड्स लाइक कि भाई एक चालू कर दिया।
मैं
आ, पहले मैं फिल्म के बारे में बता देता हूँ।
हाँ हाँ
एटी नाइन में एक बंगाल में एक फिल्म क्या नाम, कोल माइन फ्लडेड हो गई थी।
कोल माइन।
तो जनरली ये होता है कि फ्लडेड है, अब नहीं बचाया गया, और हम लोग न्यूज़ पढ़ते हैं और भूल जाते हैं, और वही हुआ। मुझे याद भी नहीं है कि अगर शायद हमने न्यूज़ पढ़ी होगी, उसके बारे में हमने सोचा भी नहीं होगा, जो कि अक्सर हम सबके साथ होता है। पर इम्पॉर्टेंट ये भी है कि उसमें mission raniganj जब हम बोलते हैं तो एक उनको साठ से ऊपर लोग फंसे थे, सत्तावन को रेस्क्यू किया गया था। कैसे किया गया था वो बात किसी ने ना कही ना बताई,
और आज की पीढ़ी के तमाम लोगों को तो पता भी नहीं है कि ऐसा कुछ हुआ था।
हमें भी नहीं पता था भाई, आज की पीढ़ी क्या, हमें भी जब ये डायरेक्टर ने फिल्म बताई तब पता चला कि it's a real incident, it's in Guinness Book of Record, किसी ने अभी बताया लिम्का बुक ऑफ रिकॉर्ड में।
अच्छा।
तो ब्रीफ में ये बताना चाहूँगा कि एक माइन में पानी भर गया, कुछ लोग फंस गए, और
जसवंत सिंह गिल जो थे उनका एक महत्वपूर्ण रोल था इसमें।
जी वो वहाँ इंजीनियर थे, तो इस तरह से लोग फंस गए। तो एक बहुत बड़ा हिस्सा वहाँ के एडमिनिस्ट्रेशन का, ऑफिसर्स का, कि भाई निकाल नहीं सकते।
तो आप फिल्म में किस तरह का जुगाड़ करते नजर आते हैं? आप भी इंजीनियर बने।
नहीं, I am coming to that, I am coming.
हाँ
अगर ब्रीफ नहीं बताऊंगा तो उसका कोई मतलब नहीं। तो एक इंजीनियर थे जसवंत सिंह गिल, उन्होंने बोला नहीं अगर एक भी आदमी जिंदा है, जो कि ट्रेलर में भी है, तो हमें उसको निकालना है। तो ये तय हुआ कि एक ने बोला कि शायद इस हाइट पे गए होंगे, ऊपर से अंदाज़ा लगाया गया कि इस जगह पर होंगे जो ऊपर की ज़मीन है। तो उन्होंने सोचा हम एक छेद करेंगे और एक कैप्सूल बनाएंगे और उनको लेकर आएंगे। तो फिर मेरा जो किरदार है, मुझे बिंदल का, उसको फ़ोन किया जाता है, वो इंजीनियर है और उसके पास अपनी फैक्ट्री है और वो यही काम करता है, मतलब और भी काम करता है पर वो करेगा छेद, इसलिए बुलाया जाता है। और जब फ़ोन आता है तो फिल्म में जो असली बिंदल साहब हैं, हमने उनको, मैं उनका जब पाँव छूता हूँ तो ऑडियंस के लिए वो आ, मेरे पिता होंगे, लेकिन वो असली बिंदल साहब को हमने फिल्म में रखा। एंड ये आदमी वहाँ आता है। तो जुगाड़ इसलिए बोला जा रहा है कि अगर छेद करना तो बिट छोटी पड़ रही है, तो वो तरह तरह के जुगाड़ तरीके सोच रहा है कि छेद कैसे कर सकते हैं। एक जुगाड़ तो ये होता है ना कि एक चालू चीज ठोक ठाक दी, नहीं, वो they are not giving up.
हाँ हाँ हाँ।
That's why I say Mission Raniganj इसलिए भी देखिए, all youngsters should see, all people with engineering connected should see कि एक तो आप you have a pride in your engineers that that time with limited resources they made this thing, they thought of this and they made it happen, they made it successful. Plus youngsters को इसलिए देखनी चाहिए कि जितने भी यंगस्टर्स जो हैं कि आप एक मिशन पे अगर जाते हैं तो don't don't leave the hope, you know. एक आपने काम तय किया, आप उसमें अगर अड़चने भी आ रही हैं तो you keep going with it, and that's what happened. There were people, they were saying कि नहीं हो सकता, there were people saying कि ये है नहीं। तो जो चीज़ें जब जुगाड़ बोल रहे हैं ना, तो वो जुगाड़ ऐसा है कि ये नहीं है, ये छेद कैसे करेंगे, बिट तो हमारी छोटी है, नहीं नहीं हम ये ये छेद करेंगे, उसके बाद ये करेंगे, तो तरीका निकालता रहा।
तो मैं शूटिंग का आपका एक्सपीरियंस जानना चाहूँगा, क्या क्या ये रियल कोल माइन में जाकर शूट की गई है? किस तरह से आप लोगों ने उस रियलिटी को दिखाने की कोशिश की गई?
नहीं नहीं देखिए, एक तो प्रोडक्शन डिजाइनर जिसको आर्ट डायरेक्टर बोलते हैं, बहुत उम्दा काम किया उन्होंने। उन्होंने सेट लगाया, उस पर किया इन्होंने भाई। पर हमारा डायरेक्टर अगर आप जानेंगे, रुस्तम से मैं जानता हूँ, एक चीज़ सोच ली तो सोच ली। और मैं रुस्तम जैसी फिल्म करने के बाद ये स्क्रिप्ट लेके, वो मेरा अंदाज़ा है कई जगह घूमे होंगे, कई स्टार्स के पास गए होंगे या प्रोड्यूसर्स के पास गए होंगे। अब मुझे यहाँ नहीं पता है कि पहले प्रोड्यूसर ने हाँ बैक किया या हीरो ने बैक किया और फिर ये प्रोड्यूसर मिले, maybe vice versa. But the fact is कि this hero and this producer ready to back this film which is a big project. And जैसे किसी और ने बोला कि ऐसे टाइम में when films are not doing so well, they were thinking अरे सिनेमा का to back this film, and then the director got the best of people, camera work is very good, the actors from ensemble cast जो बोलते हैं इसमें है, लेकर आए, you know, costumes, इतनी भीड़ को makeup, so everybody has contributed with their hundred percent, you know.
हाँ, हाँ। तो Rustam के बाद ये उनके साथ दूसरी फिल्म है टीनू आ, सुरेश आनंद के साथ। हाँ, टीनू सुरेश आनंद के साथ और अक्षय कुमार के साथ ये तीसरी फिल्म है, क्योंकि हाल ही में ओ my God to आई थी जिसकी बहुत तारीफ हुई और आपका जो किरदार था जज वाला, जिस तरह से रिएक्ट करता है, जिस तरह से हिलेरियस रिएक्शन देता है जब कोर्ट में वाद विवाद चल रहा है,
तीसरी मैं उसको हिलेरियस करके नहीं कर रहा था, मैं तो जैसी सिचुएशन है वैसे कर रहा हूँ। अगर आप देखेंगे मैं कोई कैरिकेचर्स नहीं कर रहा हूँ, मैं तो जब डांट भी रहा हूँ तो हंस रहे हैं।
बिल्कुल बिल्कुल सिचुएशनल था वो,
ऐसे जब भी मैं मैं डांटता तो हंसते थे, पर वो एक अलग किरदार था। इसमें सिचुएशन से चल रहे हैं और मैं उसको बड़ी सीरियसली कर रहा हूँ। एंड मुझे नहीं पता था कि इतने सारे मेरे पर, मैं जब भी शूटिंग में अपने रिएक्शन देखिए, acting also reaction is not always that you have to speak, it's in your eyes, you react, you listen to people. I was just listening to people and reacting, and they decided to keep those shots.
बहुत नेचुरल था और बहुत लोगों को पसंद आया। क्या आपको उम्मीद थी कि जब आप उस फिल्म में जज के किरदार में आपको इतना पसंद किया जाएगा, इतना प्यार मिलेगा और आपके किरदार को याद रखा जाएगा, आपको ऐसी उम्मीद?
नहीं नहीं, मुझे फिल्म की उम्मीद थी कि फिल्म बहुत बढ़िया लिखी हुई है, बहुत बढ़िया बन रही है। मैं बैठा जब परफॉर्मेंसेस देख रहा था एज अ जज, मुझे पता चल रहा था कि एक छोटे छोटे कैमियोज भी जो है वो कमाल की परफॉर्मेंस दे रहे हैं। पर मेरा किरदार मैं तो सिर्फ करता हूँ, कब जब we met भी नहीं मैंने सोचा था इस तरह, या कोई भी फिल्म। मैं तो सच बोल रहा हूँ, हर एक फिल्म से पहले मैं डरता हूँ, मैं मन ही मन भगवान से प्रार्थना करता हूँ कि इज्जत रख लेना, अच्छे से करवाना, क्योंकि पिछला काम कोई बोले सलीम लंगड़ा बहुत अच्छे किया, आप बाग बहादुर कर रहे हो वो अलग फिल्म है, वो अलग किरदार है। ब्रदर्स इन ट्रबल अगर फॉरेन फिल्म कर रहे हो वो अलग किरदार है, ब्लैक फ्राइडे अलग किरदार है, जब we met अलग किरदार है, या सरदार भी बोलेंगे ग्रहण किया टब्बर किया वो अलग किरदार है। भाग मिल्खा कैरेक्टर को जब we met का कैरेक्टर थोड़ी है। कोई बोले सरदार है तो सेम होगा, नहीं नहीं ऐसा नहीं है। तो every film every role is a challenge.
Her role को एक चैलेंज की तरह लेते हैं आप और वो पर्दे पर नजर आता है जब आप कोई किरदार निभाते हैं, उस वो शिद्दत न, नजर आती है और वो शिद वो शिद्दत नजर आती है और हाल फिलहाल में देखने को भी मिल रही है।
कोशिश कोशिश पूरी शिद्दत से काम करता हूँ, फिर कोशिश
ग्रहण सीरीज मैंने देखी थी डिज्नी हॉटस्टार पे जो आई थी, और आपने तब्बर की थी सोनी लिव पर। दोनों ही किरदार बहुत ही, हाँ, बहुत उम्दा काम कर रहे हैं आप ओ टी टी पर।
नहीं। आप शिक्षा मंडल देखिए,
आ, क्या कुछ कहना चाहेंगे कि ओ टी टी एक ऐसा प्लेटफॉर्म मिल गया है आपको जहां पर आपका जो अभिनय जो एक मौका होता है जो एक्टर को बहुत कम आजकल मिल रहा था, लेकिन एक नया एवेन्यू खुल गया है ओ टी टी प्लेटफॉर्म पर। आपको ऐसा महसूस हो रहा है कि आपको बहुत अब वो दिखाने का मौका मिल रहा है जो बहुत सालों से बीच में नहीं दिखाने का?
नहीं ओ टी टी तो एक एक खिड़की और खुली है। अगर आप ध्यान से देखेंगे तो when I say God has been very kind to me, I have been very lucky कि सलीम लंगड़े पे मत रो जैसी फिल्म करता हूँ, first scene to last scene, title role. Baagh Bahadur back to back करता हूँ, टाइटल रोल एकदम अलायदा film, first to last scene. Brothers in Trouble करता हूँ, फर्स्ट टू लास्ट सीन। ए जन्म तुम्हारे लेखे करता हूँ, टाइटल रोल। अभी रिसेंटली फौजा की है, टाइटल रोल किया है। ये बाकी पहली जो फिल्मों का नाम लिया, first scene to last scene I am there, you know. Black Friday आई तो किसी ने मुझसे बोला यार आप गायब होते हैं फिर आते हैं एक झटके से। मैंने कहा भाई हम तो शिकारी हैं, मचान पे पेशेंस के साथ बैठते हैं, जब शिकार आएगा
आपका किरदार छोटा था मुझे याद है ब्लैक फ्राइडे में, लेकिन बहुत पावरफुल था, बहुत powerful,
लेंथ कम थी। Film is about him, he is the hero of the film. अगर आप हाँ तो लेंथ देखेंगे तो तीन मेन है ना, <clears throat> एक पुलिस इंस्पेक्टर, एक बादशाह और एक बाकी तो बहुत सारे किरदार हैं उसमें, को पचास किरदार है, पर लेंथ वाइज मेरा कम था, पर फिल्म का हीरो तो वही है, क्योंकि it's a story about this terrorist attack and he is the main guy behind it, you know.
या बहुत पावरफुल था। हम्म हम्म
So पर वो लोगों को याद रही, you know, वो लोगों ने सराहा भी, तो क्योंकि एक ईमानदारी से शिद्दत से काम किया। रोड टू संगम लोग पहचानते ही नहीं है, या जिन्होंने देखा भी पहचान लिया वो सोचते हैं आवाज़ किसी और की है।
हम्म
तो I take all this as a compliment कि भाग मिल्खा भाग लोग बात करते हैं कि आपने किया, तो वो ईश्वर की कृपा है।
हम्म जी बिल्कुल।
मैं अपनी ईमानदारी से अपना काम करता हूँ, जो भी मिलता है। अभी अक्षय के साथ अगर मैं देखूं तो मैंने तीन ही फिल्में की हैं जो उसके करियर की डेफिनेटली बहुत इंपॉर्टेंट फिल्में हैं।
हम्म हाँ।
मैंने रुस्तम की थी, ओ my God to की है, और अब mission raniganj की है। I am very happy to be part of Mission Raniganj.
ऐसा लग रहा है आपकी बातों में जो आत्मविश्वास है उससे ये बिल्कुल लग रहा है कि आपका किरदार बहुत दमदार होगा और लोगों को बहुत पसंद आएगा।
नहीं, किरदार मेरा इंपॉर्टेंट है, फिल्म अपने आप में बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत अच्छे से बनाई गई है। ये तो फाइनली जब देखेंगे हम कितना अचीव कर पाए। <clears throat> मैंने भी कोई फाइनल प्रिंट तो देखा नहीं, हमने तो डबिंग में जो देखा देखा है और जो जाना है और जो शूटिंग में हमें महसूस किया है। पर
कहीं आपको अपने करियर में, चार दशक के करियर में जो आपने शुरू किया था उन्नीस सौ अस्सी के दशक से, कहीं ऐसा लगा कि जो आपको तवज्जो दी जानी चाहिए थी हिंदी सिनेमा के पर्दे पर, कहीं आपको ऐसा लगा कि आपको इग्नोर किया गया? हालांकि आपने बताया कि आपने तमाम किरदार निभाए और फर्स्ट सीन से लास्ट सीन, कहीं ऐसा महसूस हुआ?
मैंने तो हर तरह की फिल्में की हैं, इग्नोर उनका अपना सिनेमा, उनकी अपनी वो है। मुझे देखिए फ्रांस में भी अवार्ड मिला फॉर चिल्ड्रन ऑफ वॉर, मुझे नेशनल अवार्ड मिला है, मुझे तेलुगु फिल्मों में वहाँ का फिल्म फेयर, वहाँ की नंदी अवार्ड, वहाँ का स्टेट अवार्ड मिला, मुझे पंजाबी में अवार्ड मिला, बॉम्बे में मुझे अवार्ड नहीं मिला, पर वो उनका अपना सिनेमा है, उनकी अपनी सोच है। अगर वो सलीम लंगड़ा या ब्लैक फ्राइडे या जब we met या भाग मिल्खा भाग नहीं अप्रिशिएट कर सकते, या उन, उनको लगता है कि उन बाकी एक्टर्स ने बेहतर किया, तो वो उनकी सोच है, मैं उनसे थोड़ी बोलूँगा, you know. और जहाँ तक हर एक को लगता है कि मुझे लाइफ में ना और थोड़ा बेहतर मिल सकता, वो वो जीवन है। लेकिन अगर when I look back तो ईश्वर की कृपा है, you know, कि the fact that not only you, lots of people say कि you deserve much more work, पर जितना भी किया हमने तो अप, अपने डिसीजन भी लिए ना, ना कहना सीखा, पॉजेज लिए, उसमें कुछ लोग नाराज़ भी होते हैं, उनको लगता है कि भाई अगर हम चार सौ सीन के रोल के लिए बुला रहे हैं तो करना, वो नहीं करता तो उनको बुरा लगता होगा।
जी सर।
टीवी भी आप देख लीजिए, टीवी भी हमने किया और फिर एक टाइम के बाद जब टीवी थोड़ा चेंज हुआ, पैसा बहुत बिग मनी आया, but then I felt I felt I am not saying those who are doing there is something wrong, I don't want to be part of this, तो I decided not to.
हाँ, टेलीविजन।
पर उसमें नुकसान भी हुआ, या कई बार बहुत अच्छा काम करने के बाद भी गैप मिला, उसमें जो काम आया, ऐसा नहीं कि काम नहीं कभी आया, किसी ने बोला अब काम आना से पहले नहीं आता, नहीं, पहले हम ना बहुत टाइम करते, मैं छः छः महीने साल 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 बैठा रहा, इसीलिए मैं ना लोन नहीं लेता <laughs> ताकि ई एम आई की तलवार नहीं लड़े।
अच्छा,
आप डेबिट कार्ड के ऊपर चलिए, क्रेडिट कार्ड के ऊपर मत चलिए। मैं स, आपसे मतलब मेरा, मैं अपने आप को बोल रहा हूँ, और पर बड़ी अच्छी इज्जत की जिंदगी जी रहे हैं, है ना, ऐसा नहीं है कि, और बाकी तो अंत ही नहीं है, ऑफकोर्स जीवन है और बेटर चाहेंगे, you know. मैं ब्रांडेड शर्ट भी पहनना चाहूँगा और सड़क की कोई शर्ट पसंद आएगी तो वो भी पहनूंगा, मैं फाइव स्टार में भी जाके खाना खाऊंगा, चाय पीऊंगा, मैं टपरी पे भी खा लूंगा, मैं ढाबे में बैठ के खा लूंगा, मैं जिंदगी जी रहा हूँ।
फ्लेक्सिबल है आप लाइफ जिंदगी जीने को।
मैं मैं कहता हूँ जब अच्छा सक्सेस या सक्सेस का खैर कैसे डिफाइन करेंगे, पर आपके साथ अच्छा हो रहा है, लोग तारीफ कर रहे हैं, तो सर बादलों में रखो लेकिन पाँव जमीन पर रखना।
पर एट the same time ना किसी के पाँव पे पाँव रखना, ना किसी को मेरे पाँव पे पाँव रखने देना।
बिल्कुल बिल्कुल, बहुत ही
अपनी डिग्निटी से रख के अपनी ईमानदारी से काम कीजिए, भगवान सेब गिराएगा, चू it well, चबाना आप ही को तभी पचेगा।
हम्म,
तो जब काम मिले तो हंड्रेड परसेंट काम अपनी कीजिए।
बहुत ही अच्छी, बहुत ही अच्छी आपकी सोच है, बहुत ही अच्छी फिलॉसफी है, ज़िंदगी जीने का जो फ़लसफ़ा है बहुत प्रेरणादायी है। एबीपी न्यूज़ से खास बातचीत करने के लिए Pavan Malhotra जी बहुत बहुत शुक्रिया। जिस अंदाज में आपने हिंदी सिनेमा में वापसी की और जिस अंदाज में आप ओ टी टी प्लेटफॉर्म पे भी तरह तरह के किरदार निभा तरह तरह के किरदार निभा रहे हैं, बहुत ही अमेजिंग है।
मैं कई बार वापसी करता रहता हूँ, चालीस साल से वापसी कर रहा हूँ।
बहुत बहुत शुक्रिया हमसे बात करने का।
Thank you so much. और एबीपी देखने वाले सुनने वालों को मेरा नमस्कार, जय हिंद।
कैमरामैन प्रकाश पाटिल के साथ रवि जैन, एबीपी न्यूज़ मुंबई।